हांजी स्टूडेंट्स आज अपना जो टोपिक है ओए सेम्ध क्लास दा टोपिक व्याकरन तहुन आपपा देख दिया कि व्याकरन किसनू कहने हां ते व्याकरन क्यों जरूरी है जदो पाशा होद विच आई एहे सिर्फ बोलनी जान दी सी अते एहे शुद्ध रूप विच नहीं सी फिर पाशा नू शुद्ध रूप विच बोलन दी लोड मैसूस होई इसनू शुद्ध अते म्यारी रूप देन देन लई कुझ नीःम होद विच आई ता फिर सुनो बच्चो व्याकरन क्यो जुरूरी है जदो पाशा होद भी चाही था एह सिर्फ बोल्ली जान दी सी ते इस दा कोई शुद रूप नहीं सी पाशा नू शुद रूप देनली कुझ नियम बनाएगे एसे तरह ही होना पाँ व्याकरन दी प्रिवाशा देख देय वियाकरन दी प्रिवाशा जिस दे विच पाशा वग्याणिया ने पाशा दा म्यारी रूप जानन लें कुझ नियम बनाएगे एँछ निजमा दे इस इकाठनू व्याकरन आग दे हाने कहां जी बचुछत ञो दो खेंगी जानने को गर्णामदानों पाधिक रिखी अल्मनिताच नकरी कने में कुछ Dan नियायायां फॉर्या सोपो statाष पाधिक पिशनकिल बम कुलताग दोज से लिडआवें ओहो कित्थे गई है यह देखो बच्चे अगला तुसी देखो व्याकरनिक रूप ओहो कित्थे गई हान पिता जी आए पिता जी आए हान ते ऐसे तरह ही उन आपा देख देयां व्याकरन दे पेद हान जी बच्चे व्याकरन दे चार पेद हान व्याकरन दे किन्य पेद हान बिदा अब THIS लेखेंग दोडोडोनाती ओं वीज़ेंखेंग हैं ये अदि याफा कहा आदोडिर पाल नाली शबद रूपांत्रन आग शब्द रूपांत्रन तो पावैब्य पनवाशंगे बनाण्य खेविक स्ब्न दुझे वेग्स तबदील कर सकते हुएं तिसरा वस्च मेम्ने अपने कलो है वाक बोध वाक बोध दे विचापपा वाक दी रचना देख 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 दे विश्राम चिन्ना भरे जानकरी प्रापत कर देख देख इसे तरह ही व्याकरन दे चोथे पेद विच समय अर्थक शाब्द, समय अर्थक शाब्द हुन्देने 21 तो सबसें अर्थक शाब्द से इस concerning चराम जाने सीए भ्याकरण। नोटबुक दे उपर ही करनेने त। आ अपने थे विच तिन प्रेशन आए वियाकरन क्यो जरूरी है इस दा अंसर विच तुसी अपने आप लिखना है वियाकरन प्रिवाशा लिखो ते व्याकरन दे चार पेद्दान दे ना लिखो एह तुसी अपनी नोटबुक दे आप ही राइट करने हान ठैंक्स